Hello everybody and welcome to my e lesson. मैं हूँ आपका गुरु और आज आपके लिए लेके आया हूँ एक्सेल बेसिक सीरीज का पार्ट 2। आज हम सीखेंगे कि एक्सेल में एक नई शीट अगर ऐड करनी हो तो हम कैसे उसको ऐड करते हैं, और उसको अगर रीनेम करना हो तो क्या करते हैं, और डिलीट करना सीखेंगे शीट को, शीट को हाइड करना सीखेंगे, और यहाँ मैं लिखना भूल गया, अनहाइड भी करना सीखेंगे, अनहाइड करना भी सीखेंगे, and how to move and copy a complete sheet, और, और ये टैब का कलर भी चेंज करेंगे। कौन सी टैब की बात करें, सैमसंग गैलेक्सी टैब या एप्पल आईपैड? <laughs> आइए देखते हैं। Well, how to add a new sheet. Sheet क्या होता है? ये 1 2 शीट 2 शीट 3 दिख रहा है, इसको बोलते हैं शीट। यानी कि अब यहाँ पे शीट 2 के लिए क्लिक करेंगे, देखो ब्लैंक दिख रहा है, ये शीट 2 है, ये शीट 3 है, और नई शीट डालनी हो तो हम यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, इससे नई शीट आ जाएगी। देखो शीट 4 हो गया, ऑटोमेटिक रीनेम हो जाती है। और हम इसको F11 दबा के भी डाल सकते हैं, शिफ्ट F11। ये देखो एक और शीट आ गया, देख रहे हो आप। तो इसको बोलते हैं, इस ऐसे करते हैं हम लोग एक नई शीट डालना, राइट। और साथ-साथ हम इसको एक और तरीके से भी डाल सकते हैं, जहां शीट 1 लिखा है वहां पे हम राइट क्लिक करेंगे और ये ऑप्शन खुल जाता है इंसर्ट का। तो इंसर्ट पे क्लिक करेंगे और एक वर्कशीट यहाँ पे दिख रहा है हमको, हम यहाँ पे क्लिक करके इसको ओके कर देंगे और यहाँ पे शीट 7 इधर आ गया, देख रहे हैं आप। एक और तरीका भी है जहां तक मेरे को याद आ रहा है कि एक और तरीके से भी डाला जा सकता है, वो है यहां से इंसर्ट पे होम पे क्लिक कीजिएगा, इंसर्ट में जाइएगा और इंसर्ट शीट पे भी क्लिक कीजिएगा। देखो शीट 8 आ गया। सो ऐसे आप शीट को इंसर्ट कर सकते हो। Alright, how to rename a sheet. अब अब इन सबका नाम शीट 7 8 1 2 ऐसा है, इसको हम बदल सकते हैं अपने हिसाब से। तो कैसे बदलेंगे उसको, हम इस पे सिंपली इसको डबल क्लिक कर देंगे और इसका नाम रख देंगे माई ई लेसन। और शीट 2 को करना है तो इस पे भी हम डबल क्लिक करेंगे और लिख देंगे इसका नाम excelmadeeasy, ठीक है। और एक और तरीका भी होता है शीट को रीनेम करने का, वो होता है जहां तक मेरे को याद आ रहा है, इंसर्ट डिलीट फॉर्मेट में जाके रीनेम sheet यहाँ पे क्लिक करेंगे हम और देखो ये ब्लैक हाईलाइट हो गया। इसको हम रीनेम कर सकते हैं और इसका नाम रख देंगे हम मेरे नाम पे गुरु। तो ऐसे हम sheet को रीनेम कर सकते हैं। और how to delete a sheet, okay, कई तरीके हैं। सबसे पहला sheet पे क्लिक करो, राइट क्लिक करो, डिलीट का ऑप्शन आएगा, डिलीट दबा दो और sheet 7 गायब हो गई, नहीं 4 गायब हो गई। और दूसरा ऑप्शन है कि आपने जो sheet डिलीट करनी है उस पर क्लिक कर दो आप और डिलीट पे जाओ और डिलीट sheet दबा दो और ये डिलीट हो गया, sheet, sheet 6 डिलीट हो गई हमारी। और कौन सा ऑप्शन है हमारे पास, राइट क्लिक करते हैं इसको, ये तो हमने सिखा दिया। सो ऐसे आप sheet को डिलीट कर सकते हो। Sheet को हाइड और अनहाइड भी कर सकते हैं हम लोग। अब मान लीजिए यहाँ पे ये sheet है sheet 5 या यहाँ पे sheet 7 है, इसको हाइड करना है, हम नहीं चाहते किसी को दिखे, तो इसको राइट क्लिक करेंगे और इसको हम हाइड कर देंगे यहाँ से, सिंपल। अब इसको अनहाइड करना है, sheet पे क्लिक करो कहीं पे भी और अनहाइड का ऑप्शन आ जाएगा, तो अनहाइड कर दोगे, ये पूछेगा कौन सी sheet को अनहाइड करना है, तो हमने इसको करना है। अगर एक से ज्यादा sheet आपने अनहाइड कर रखी है सारी दिख जाएंगी, आप किसको अनहाइड करना चाहते हो उसको सेलेक्ट कर दो और ओके कर दो और sheet वापस आ जाएगी। और how to move और कॉपी अ शिफ्ट sheet, तो इसके भी दो तीन चीजें हैं, आइए समझते हैं। मूव और कॉपी जैसे हम समझते हैं कंट्रोल सी कंट्रोल एक्स वाला, जो कि मैंने मेरे पिछले बेसिक वीडियो में सिखाया, वो तो है ही है। एक और चीज भी है, इससे पहले कि मैं भूल जाऊं जरूर बताता हूं। ये sheet 7 आप यहाँ पे देख रहे हैं, मैं चाहता हूं कि ये यहाँ पे आ जाए। इसको मैं ऐसे पास ले जाके इसको डबल क्लिक करूंगा मेरे माउस से और यहाँ पे इसको ड्रॉप कर दूंगा। सेम sheet 8 पे डबल क्लिक करके मेरे माउस से इसको ड्रैग करके मैं यहाँ पे ऐसे ले जा सकता हूं। तो इसको हम ऐसे मूव कर सकते हैं sheet को। अब मान लीजिए कि ये वाली sheet है, इसको मैं control C, sorry right click करता हूं और इसको करता हूं मूव और कॉपी पे क्लिक करता हूं। तो अब ये कह रहे हैं कि इसको मूव करना है, ठीक है, कि अब जैसे मैंने अभी माउस से करा था यही चीज हम अब कीबोर्ड से कर रहे हैं कि कहां पे मूव करना है आपने, कि इसी वर्कबुक के अंदर करना है तो इसी वर्कबुक के अंदर यहां पे लिख दीजिए, नहीं तो किसी नई बुक में डालना है तो उसमें डाल दीजिए। मैं इसी बुक में रखता हूं और मैं कह रहा हूं कि sheet 8 के बाद इसको myelesson को sheet 8 के बाद यहां कर दो, या सिंपल मूव टू एंड जहां पे खत्म हो रहा है वहां पे कर दीजिए। तो मैं sheet 8 के बाद डालता हूं और ओके कर देता हूं। और अगर ये यहीं पे अगर कॉपी बनानी है तो मैं यहां क्लिक कर दूंगा तो यहां पे ये एक कॉपी बन जाएगी, दो हो जाएंगे। दोनों चीज करके देखेंगे हम, पहले बिना कॉपी के।
अब ये देखो यहाँ पे आ गया sheet 8 से पहले इधर आ गया ये excel myelesson. अब मैं अगर बोलता हूँ कि इसको वापस, अब मैं excel madeeasy वाली sheet जो है इसको मूव करता हूँ और इसको कॉपी के साथ मूव करता हूँ और इसको 8 में लेके, एंड में लेके आता हूँ कि 8 के बाद ही आएगी, ठीक है। यहाँ पे ये बिफोर sheet था और यहाँ पे मूव टू एंड। अब मैं क्रिएट अ कॉपी कर रहा हूँ, अब देखो क्या होगा। excelmadeeasy यहाँ पे रह गया, excelmadeeasy 2 एक और बन गया और ये sheet 8 यहाँ पे था। तो ऐसे हम इसको मूव और कॉपी भी कर सकते हैं। अब ये जो टैब कलर देख रहे हो ना, इनके कलर भी बदल सकते हैं। ये टैब्स देख रहे हो ना, इनके कलर बदले जा सकते हैं, बहुत अच्छे अच्छे कलर लगते हैं। देखो आप अपनी प्रायोरिटी के हिसाब से कर सकते हो। कोई आपको लगता है कि भाई आपकी वर्कबुक में बहुत सारी शीट्स हैं, कोई अर्जेंसी वाली है, पेंडिंग काम वाली है, तो उसका रेड कलर कर सकते हो। कोई टारगेट आपने कंप्लीट कर दी है, वो टारगेट्स वाली शीट है या लास्ट मंथ की है जो हो गया है, मीट हो गया है, तो उसको आप ग्रीन कर सकते हो। आ, ये देखो यहाँ से कलर चूज करेंगे, टैब कलर पे जाएँगे हम लोग, राइट क्लिक करके टैब कलर पे गए और यहाँ से अपनी पसंद का कलर चुनो, इसको ग्रीन करते हैं। ये देखो ग्रीनिश टिंज आ गया इसका, और यहाँ से इसको हम रेड बना देते हैं। ये देखो ऐसे ये कलर इसके दिखते हैं, बहुत खूबसूरत दिखता है। आप अपनी शीट्स को अलग-अलग कलर्स दे सकते हैं। सो ये था हमारा शीट को अलग-अलग ऑप्शंस सीखना आज। Add a sheet, rename a sheet, delete a sheet, hide unhide a sheet, move और कॉपी अ sheet और sheet का टैब कलर बदलना। So this is your guru now signing off for the day. Have a wonderful day ahead. Happy Excel learning.